आज हम बेल का शरबत बनाने जा रहे हैं। आप सभी जानते हैं कि इसे हम wood apple भी कहते हैं। हमने दो बेल लिया है। ये दो छोटे-छोटे बेल हैं जो दो ग्लास के लिए काफ़ी हैं। आप चाहें तो इसे ज़्यादा भी ले सकते हैं और इससे कम भी ले सकते हैं। इसके लिए जो यूटेंसिल्स की ज़रूरत होगी वो एक स्ट्रेनर और एक बाउल और एक स्पून की ज़रूरत होगी। इसे सबसे पहले हम ब्रेक कर लेंगे। आप देख रहे हैं कि मैंने इसे ब्रेक कर लिया है। ब्रेक करने के बाद अंदर के पल्प को बाउल में एक स्पून की मदद से हम निकाल लेंगे। निकालते समय आप अपने हाथों का ध्यान रखें क्योंकि इसका आउटर सरफेस काफ़ी हार्ड होता है, जिससे आप जो आपके हाथों में लग सकता है। सो प्लीज़ बी केयरफुल। लोग गर्मियों में बेल का शरबत पीना बहुत पसंद करते हैं। ये पेट के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होता है और ये मार्केट में समर सीज़न में ईज़िली अवेलेबल भी हो जाता है। और इसका टेस्ट तो आप सबको पता होगा, काफ़ी ज़्यादा लाजवाब होता है। पल्प निकालते समय ध्यान रखें कि हम इसके सीड को निकाल देंगे, अदरवाइज़ पीने के टाइम में उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा, थोड़ा सा कड़वापन आ जाएगा। हमने सारे पल्प को बाउल में रख लिया है। अब इसमें हम half litre normal water add कर रहे हैं। आप चाहें तो इसमें चिल्ड वाटर भी ऐड कर सकते हैं और पानी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको जैसी कंसिस्टेंसी रखनी होगी आप वैसा वाटर ऐड कीजिएगा। इसे अब हम हाथों से अच्छे से मैश करेंगे जिससे इसके पल्प वाटर में ईज़िली घुल जाए। अब एक स्ट्रेनर से हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे। इसके लिए हमें एक स्पून की ज़रूरत होगी। स्पून की मदद से हम इसके सारे पल्प को डैप करके अच्छे से स्ट्रेन आउट कर लेंगे। अब हम इसमें चीनी मिलाएंगे। चीनी भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं क्योंकि बेल ऑलरेडी मीठा होता है। मैं इसमें थ्री टू फोर स्पून चीनी मिला रही हूँ।
अब इसे हम अच्छे से स्टर करेंगे जब तक ये अच्छे से डिज़ोल्व ना हो जाए। जब शुगर अच्छे से डिज़ोल्व हो जाएगा तो फिर हम इसमें हम इसमें extra chaat masala powder, ice ये भी ऐड कर सकते हैं। ये हमारे टेस्ट को इन्हेंस कर देगा। अब हमारा चीनी अच्छे से डिज़ोल्व हो चुका है तो फिर हम इसमें मिंट लीफ ऐड कर देंगे डेकोरेशन के लिए, इसको अच्छे से डेकोरेट करने के लिए। Thank you for watching.